दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चेनल पर आज हम बात करेंगे कि एक होल्डर बल्ब किस ताना तयार कर सकते हैं वायर में होल्डर को बहुत अच्छी तरीके से और बहुत मस्बूती के साथ हमें फिट करना है इस तरीके से जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं दोस्तो एलेक्टिकल का कोई भी काउं करने से पहले अपनी सेफटी का पूरा दियान रखें वीडियो को पूरा देखें तब ही आप अच्छे से समझ पाएंगे वायर के सीरो को हमें बहुत थोड़ा सा छीलना है इस तरीके से जितनी के हमें जरूरत है दोस्तो हमारे चैनल को शेयर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें वायर के एक सीरे पर होल्डर को अच्छी तरीके से फिट करने के बाद अब हम वायर के दूसरे सीरे पर टू पिन प्लक फिट करेंगे टू पिन पिलक के लिए वायर के सीरे को हमें बहुत थोड़ा सा शीलना है हमारे चैनल को शेयर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें कर दोड़ा है वायर के दूसरे सिरे पर टू पिन पिलाक हमें बहुत अच्छी तरीके से फिट करना है बहुत मजबूती के साथ इस तरीके से जैसे कि आप देख रहे हैं वायर के एक सिरे पर हमने होल्डर फिट करा है और वायर के दूसरे सिरे पर हमने एक टू पिन पिलाक बहुत अच्छी तरीके से फिट किया है हमारा होल्डर तयार है अब हम इसे चेक करके देखते हैं कि यह सई काम कर रहा है या नहीं यह दिखिए हमारा होल्डर सही फिट हुआ है सही काम कर रहा है दोसर टेस्टिंग होल्डर बिल्गुल ठीक है इसे तरीके सामें एक टेस्टिंग होल्डर तयार करते हैं किसी चीज़ को चेक करने के लिए अगर हमारी वीडियों आपको पसन आए तो इसे शेर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स वर वाचिंग मैं यूटूब चैनल